सो हेलो एवरीवन, तो काफ़ी सारे एस्पिरेंट जब से सीजीएल का रिजल्ट आया पूछने में लगे हुए हैं सर आपका रिजल्ट का क्या हुआ। वैसे तो काफ़ी सारे एस्पिरेंट्स को पता भी है जब मैंने आंसर की शेयर किया था सबसे पहले, और मैंने सोचा पहले एयरफोर्स से फ्री हो जाते हैं थोड़ा सा, अब कल से एग्जाम है स्टूडेंट्स के, तो वहाँ से मैं कंप्लीटली फ्री हो चुका हूँ। अब आप लोगों के मैं लगता हूँ एसएससी एग्जाम में, जो आपका सीजीएल अपकमिंग एग्जाम है, टीयर वन टीयर टू दोनों, जो मैंने आपसे शुरू में वादा किया था, जब मैंने सारी चीज़ें आपसे शेयर करी थी, जब मैंने आपको टेक्निक्स बताई थी टीयर टू के पेपर को सॉल्व करने के लिए। और काफ़ी सारे एस्पिरेंट अभी भी बोलते रहते हैं कि सर टीयर टू के भी आप क्वेश्चंस क्यों नहीं इंक्लूड करते हैं। तो यार देखो, टीयर टू मैं करवाऊंगा, ऑप्शन एलिमिनेशन सिखाऊंगा। जब आपने दो तीन मैंने दो आपको एक तो अपनी शिफ्ट वाला सॉल्व करवाया था और एक और शिफ्ट का सॉल्व करवाया था, उतने में आप समझिए। और काफ़ी सारे एस्पिरेंट उन टेक्निक्स को अभी जो एम टी एस एग्जाम चल रहा है उसमें यूज़ करके भी आ रहे हैं, उनको उसके नेट में पॉजिटिव रिजल्ट देखने को मिल रहे हैं। उसमें तो खैर उतना स्कोप होता नहीं है, क्योंकि स्टेटमेंट मैंने आपको बताया है कि जो मैंने आपको टेक्निक्स बताई हैं एलिमिनेशन टेक्निक्स, वो स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस में ज़्यादा काम करती हैं या फिर बहुत ज़्यादा काम करती हैं, ठीक है। तो जिन स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन से आप डरते हैं वो एक्चुअली में स्कोप है जहाँ पे आप उन टेक्निक्स को लगा सकते हैं। तो मेरे लिए तो बहुत ही एक तरह से गोल्डन अपॉर्चुनिटी मुझे दिखती है कि अच्छा ये स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन है, एकदम वन लाइनर क्वेश्चन होगा तो वहाँ पे एलिमिनेशन बहुत कम काम करता है, ठीक है। And that is the reason कि वो एलिमिनेशन टेक्निक का यूज़ करके मैं इतने नंबर ला पाया जीके में, लेकिन फिर भी मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ। कारण क्या है? कारण काफ़ी लोगों को पता है, जैसे मैंने बताया कि मेरा कंप्यूटर में जो मिनिमम क्वालिफाइंग है वो भी नहीं निकल पाया। लेकिन उस बात का मुझे गम नहीं है, इसलिए नहीं है because वो मैंने एग्ज़ाम जो सीजीएल का दिया था दैट वो सिर्फ मैंने जीके के लिए दिया था, ठीक है। तो उतना मेरे लिए फ़र्क नहीं पड़ता और इसीलिए मैंने कभी स्ट्रैटेजी भी नहीं शेयर करी कि भाई क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए। काफ़ी सारे एस्पिरेंट बोल, बोलते रहते हैं सर इंग्लिश का भी जब मैंने जीके का शेयर किया था सर इसी तरह इंग्लिश का बताओ सर, इसी तरह है ही नहीं तो मैं कहाँ से शेयर करूँ। मैंने सिर्फ जीके के लिए दिया था और मैंने आपको रियलिटी बताई है कि भाई मैंने C A P F A C का एग्ज़ाम क्रैक किया, ठीक है, तो वो उसकी स्ट्रैटेजी मैं दे सकता हूँ और मैं पढ़ाता हूँ उसको C A P F A C का, सी डी एस का, तो उसके बेसिस पे ये जो मार्क्स आप देख पा रहे हैं और जो एलिमिनेशन टेक्निक्स हैं उनका यूज़ करके मैं जीके में अचीव कर पाया। मैं ये दावा इंग्लिश या फिर मैथ के लिए मैं बताने लगूँ तो फिर ढकोसलेबाजी होगी, ठीक है। अब ये जो स्कोर है जीके में, जितना जो मेरा एक तरह से जो एक्सपीरियंस रहा, मैंने जीके का ये जो एग्ज़ाम दिया था सीजीएल का, कोई मेरा एसएससी का पहला एग्ज़ाम था ये, ठीक है, एसएससी का कोई मेरा पहला एग्ज़ाम था। तो जो जीके में यहाँ पे मेरी लर्निंग्स थी बस उनको मैं शेयर करना चाहता हूँ आपके साथ। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि मैं एसएससी जीके में कोई एक्सपर्ट हूँ, लेकिन हाँ मैं ये ज़रूर बोल सकता हूँ कि जो मैंने क्लोजली ऑब्जर्व किया है, क्योंकि मैंने आपको तीस से सॉरी बत्तीस यहाँ पे लेक्चर्स करवाए हैं, उससे आप भी समझ गए हैं और मैं भी समझ गया हूँ। आप ये समझ गए हैं कि एसएससी का जीके जितना हुआ है उतना नहीं है, और वो आप किस तरह से समझे हैं। एक तो मैं आपको खुला चैलेंज मैंने तो आपको दिया था कि भाई कोई भी दस लेक्चर कर ले और भी कोई भी मॉक उठा के देख लो, कर लो, दस लेक्चर कर लो शुरू के, और कोई भी मॉक, मैं तीस लेक्चर बत्तीस लेक्चर करने के लिए नहीं बोल रहा हूँ, दस लेक्चर्स कर लो और कोई भी मॉक कोई भी एग्जाम एसएससी के बैठ जाना, अगर आप यहाँ पे हो, एक्स पे हो तो एक्स प्लस डेल्टा पे आप मिलोगे खुद को, ठीक है। जीके की मैं बात कर रहा हूँ और ये एमटीएस में प्रूव भी हो गया है, ठीक है, जो अभी ऑन गोइंग एमटीएस एग्जाम है, ठीक। तो अब यहाँ पे आपको बताने क्या, बताना क्या चाहता हूँ, सबसे पहली बात तो ये आपको बताना चाहता हूँ कि कंप्यूटर को लाइटली मत लीजिएगा। मैं ये नहीं बोलूँगा कि मतलब मैंने, मेरे लिए खुद ही एक सरप्राइज़ था कि भाई इतना मतलब क्वालिफाई भी नहीं हो पाया, ठीक है। मैंने पढ़ाई वगैरह कुछ नहीं की थी क्योंकि मैंने सिर्फ जीके के लिए एग्जाम दिया था, लेकिन फिर भी क्वालिफाई ना कर पाना ये एक बड़ी चीज़ होती है, मुझे भी पता है। तो इस वजह से मैं आपको ये एडवाइस करूँगा कि भाई किसी भी, अब एसएससी इस तरह से बन चुका है, आपको भी पता है कंप्यूटर तो ठीक है क्वालिफाइंग है, बट जीके भी तो कोई एक सब्जेक्ट यहाँ पे मेक और ब्रेक नहीं रहने वाला है। लेकिन एक सब्जेक्ट अगर आप, हाँ अब ये इस कंडीशन में तो मेक और ब्रेक ही हो गया एक सब्जेक्ट, लेकिन आप देखो एक तो होता है कि मिनिमम लेवल आप चीज़ें थ्रेशोल्ड एक हर सब्जेक्ट का कंप्लीट कर लोगे तो आप सेलेक्ट हो जाओगे। फिर आपको अगर फर्स्ट प्रेफरेंस फर्स्ट चॉइस आपको चाहिए तो वो तभी हो पाएगा जब आप हर सब्जेक्ट में यहाँ पे इक्वल इंपॉर्टेंस देते हो। और ये काफ़ी सारे जो ये कंप्यूटर का ये मैं किस्सा सुना रहा हूँ आपको, ये बहुत लोगों के साथ जीके में हुआ है कि जीके की वजह से उनको अपनी सिलेक्टेड पोस्ट नहीं, मनचाही पोस्ट नहीं मिल पाई है। लेकिन इस बार ये मैं नहीं होने दूंगा, क्योंकि ये मैंने आपसे वादा किया था उस पहले वीडियो में भी जब मैंने आपको बताया था कि किस तरह से सॉल्व किया जाता है टीयर टू का पेपर, ठीक है। मैंने अपनी शिफ्ट का करवाया था और एक और शिफ्ट का करवाया था और आप में से काफ़ी लोग उससे कनेक्ट कर पा रहे थे जो मैं चीज़ें वहाँ पे बता रहा था। और काफ़ी सारे एस्पिरेंट इसी वजह से बोलते रहते हैं कि सर जो आप लेक्चर्स करवा रहे हैं, ठीक है, और अभी किस तरह से और लेक्चर्स आएंगे उस पर भी डिस्कशन करेंगे कि सर जो आप लेक्चर्स करवा रहे हैं उसमें उस तरह के भी क्वेश्चन ले स्टेटमेंट वाले जो टीयर टू में आते हैं। अभी मैं इसलिए नहीं ले रहा हूँ because tier one और टीयर टू में इतना गैप मिलेगा कि आराम से मैं आपको टीयर टू के जो स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन है कैसे एलिमिनेट करने हैं वो सब मैं आपको सिखा दूंगा। अभी क्या सीखना है वही, अभी तो केक का बेस बनाना है, आइसिंग ऑन दी केक तो बाद में होगी, ठीक है। पहले तो हमें सब्जेक्ट सारे समझने हैं, चाहे वो पॉलिटी हो, चाहे ज्योग्राफी हो, और चाहे वो हिस्ट्री हो, चाहे आपका स्टैटिक का पोर्शन, और किस तरह से हम लोग कर रहे हैं आपको पता है, ठीक है। मैंने जितने भी बत्तीस लेक्चर करवाए हैं उसमें एक एक क्वेश्चन प्रीवियस ईयर का है और हर क्वेश्चन, ऑलमोस्ट हर क्वेश्चन बोल सकते हैं डाइवर्स नेचर का है। मैंने कोशिश की है कि वो रिपीटिशन उसमें ना हो, और हो भी तो जस्ट कि अगर कोई टफ कॉन्सेप्ट का कोई क्वेश्चन है तो जस्ट कि रिविजन हो जाए उसका, वो इसलिए मैंने उसको वहाँ पर इंक्लूड किया है। और अब यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं किस तरह से आपको आगे वीडियोस मिलने वाली है। जैसे मैंने अभी बताया, अभी तक वीडियोस इसलिए नहीं आ रही थी क्योंकि, और बताया भी था मैंने आपको कम्युनिटी पोस्ट करके क्योंकि एयरफोर्स का स्टूडेंट्स का एग्जाम था तो वो कल से है, और वो उसके बाद यहाँ पे अब मैं कंप्लीटली फ्री हूँ यहाँ से। तो अब यहाँ पे जब तक आपका ये एक तरह से अब ये मान लो कि मेरा प्रण है, ठीक है, क्योंकि भाई देखो, हाँ अगर देखो एक चीज़ स्ट्रैटेजी अगर चाहिए तो वन ऑफ माई स्टूडेंट है जिसने कि फर्स्ट अटैम्प्ट में without any formal coaching first attempt में वन वन सेवन, सूरज नाम है, वन वन सेवन रैंक लाया है बंदा, ठीक है। फर्स्ट अटैम्प्ट में लाना विदाउट एनी कोचिंग, ना कोई ऑनलाइन बैच, सिर्फ फ्री से ही सारी चीज़ें करके वो बंदा इनकम टैक्स ऑफिसर बन गया है। तो अगर स्ट्रैटेजी चाहिए होगी तो मैं वो शेयर करवा दूंगा आपसे, उससे बोल के तो आपको स्ट्रैटेजी बता देगा। बट यहाँ पे अब मैं, क्योंकि यार देखो जब ये रिजल्ट आया ना तो मेरे को भी थोड़ा सा चस्का टाइप, चस्का टाइप लगा है। किस चीज़ का चस्का?
कि मेरे स्टूडेंट्स भी टॉप रैंक लेके आएँ, क्योंकि अभी मैंने एसएससी के लिए एज सच कभी उतना फॉर्मली कभी पढ़ाया नहीं, सीडीएस के लिए पढ़ाया, रिजल्ट काफ़ी निकले, एयरफोर्स के लिए पढ़ाता रहूँ, लेकिन अब मेरा मन है कि सीजीएल में भी टॉप रैंक्स निकलें और ये मैं फिगर आउट कर चुका हूँ कि जीके में तो मैं नहीं रुकने दूंगा। और मुझे ऐसा लगता है कि भाई मैथ्स, इंग्लिश, रीजनिंग ये सब कोई पढ़ता है क्योंकि इसके भी एम्पल अमाउंट ऑफ टीचर्स हैं, लेकिन जीके में मुझे ऐसा लगता है कि अभी तक फिगर आउट चीज़ें नहीं हुई हैं और मुझे ऐसा लगता है कि थोड़ा वो मैं कर पाया हूँ जो मैं आपके साथ शेयर करने की कोशिश करता हूँ। और वही मैं आपसे बोलता हूँ, अभी मैंने वो बात बोली है कि आप शुरू के जो मैंने जीके की प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की सीरीज़ चला रखी है, दस लेक्चर्स करिए, आपको खुद ही पता चल जाएगा। हैंड रिटन नोट्स सारी चीज़ें शेयर्ड हैं टेलीग्राम पे विद हैंड रिटन नोट्स, और हैंड रिटन नोट्स कैसे हैं वो आपको ये पता है, ठीक है। अब यहाँ पे किस तरह से वीडियोज़ आने वाली हैं वो समझ लो। एक तो जो हमारी पीवाईक्यू की सीरीज़ चल रही है वो तो कंटिन्यू रहेगी ही रहेगी, प्लस मैंने तुम्हें हॉट टॉपिक्स बताए थे जीके में, क्योंकि जीके जो होता है ना एसएससी का हार्ड इसलिए मैं नहीं समझता हूँ, अब टफ है नो डाउट, मैं आपको पहले ही बोला हूँ ऐसे क्वेश्चन मिलेंगे जो किसी से नहीं बनेंगे, पहली बार सुना होगा, बहुत ही वियर्ड से क्वेश्चन मिलेंगे, लेकिन उसके पीछे थोड़ी ना भागना है कि भाई ये वियर्ड क्वेश्चन कहाँ से पूछा, अच्छा इस बुक से पूछा, अब इसको हम पूरी छाप लेंगे ना। जीके में दो चीज़ें हैं, कोर पेरिफेरी, ये समझ लो जीके वाला समझ जाओगे, ये कोर है ये पेरिफेरी है, ठीक है। ये कोर जिसने कर लिया एक थ्रेशोल्ड अमाउंट ऑफ नंबर्स वो सिक्योर करेगा ही करेगा, और जिसने ये कर लिया तो वो जीके की वजह से ये नहीं हो कि भाई सिलेक्शन नहीं हुआ या फिर रोना पीटना मचाएगा, जिसने कोर कर लिया। ये वो चीज़ है कि हाँ फंडामेंटल ड्यूटी से क्वेश्चन आएगा पॉलिटी में, चोलाज विजयनगर से आएगा उसमें हिस्ट्री में, ठीक है। इकोनॉमिक्स में वो capital expenditure, revenue expenditure, cash reserve ratio, जो भी आपके मॉनेटरी पॉलिसी टूल्स होते हैं उससे आएगा क्वेश्चन। बायोलॉजी में प्लांट एंड किंगडम से आ रहा है क्वेश्चन, ट्रेंड, ट्रेंड जिसको बोलते हैं, ठीक है, डाइजेशन से आ रहा है क्वेश्चन। तो वो पहले हमें कोर टॉपिक्स करना है क्योंकि उसमें कॉन्सेप्ट इन्वॉल्व है, उसको समझना है, उसको बार बार रिवाइज करना है, तो वहाँ से वो हमारा कोर क्लियर हो गया। अब पेरीफेरी, तभी तो पीवाईक्यू करवा रहे हैं, तभी तो वो वियर्ड क्वेश्चन रखते हैं कुछ कुछ। वो पेरीफेरी कवर कैसे होगा? दो चीज़ों से, एक या फिर एक, एक ही चीज़ मान लो, that is कितने नंबर ऑफ, दो, दो, दो ही चीज़ें हैं। एक तो कितने नंबर ऑफ पीवाईक्यूज आपने सॉल्व किए हैं, तो कोई टकरा गया, हिट कर गया, जो एकदम वियर्ड सा क्वेश्चन था जो कि किसी कॉन्सेप्ट में कवर्ड नहीं था लेकिन वो वियर्ड था और पहले आ चुका था, आपने कर रखा था इसलिए आपने कर दिया। दूसरा एलिमिनेशन टेक्निक्स या फिर टिप्स आप बोल सकते हो, जिस तरह से मैंने आपको बताया है कि भाई अगर कोई भी इस तरह का क्वेश्चन आ जाए कि ये इस डांस की एक्सपोनेंट हैं, इनको कौन सा अवार्ड मिला था इस सन में, तुम सीधे पद्मश्री मारो, 99% आंसर सही होगा। ये चीज़ हम कब सीखेंगे? जब हम पीवाईक्यू ही करेंगे, बहुत सारे एमसीक्यू करेंगे और सिर्फ पीवाईक्यू ही करेंगे या फिर उसी लेवल के करेंगे। इसी वजह से मैंने एक भी क्वेश्चन इधर उधर का नहीं रखा, सिर्फ पीवाईक्यूज ही करवाए हैं।
ठीक है, और मिक्स रूप में करवाए हैं ताकि हर सब्जेक्ट की पैरेलल लर्निंग चले। जब आप वो दस लेक्चर करोगे तो आपको पता चलेगा पॉलिटी में भी इंप्रूव कर चुके हो, ज्योग्राफी में भी कर चुके हो, इकोनॉमिक्स में भी कर चुके हो, साइंस के तीनों सब्जेक्ट्स में भी कर चुके हो और स्टैटिक पोर्शन में भी कर चुके हो। पैरेलली सारे सब्जेक्ट्स में आपके एक साथ बढ़ते रहेंगे। और मैंने आपको पहले ही बोला था कुछ भी नहीं करोगे ना, ल्यूसेंट भी, मैं दावा कर रहा हूँ ल्यूसेंट भी नहीं करोगे तो भी चलेगा। ये बहुत बड़ा दावा है बिकॉज मुझे पता है जितने भी टॉपर्स हैं सभी बोलते हैं ल्यूसेंट, लेकिन क्यों? क्योंकि तब तक हम नहीं आए थे, अब हम आ चुके हैं। तो इसीलिए अब आप ये समझिए कि जितना यहाँ पे मैं करवा रहा हूँ, हैंड रिटन नोट्स भी शेयर किए जा रहे हैं, खुद से आप नोट्स बना सकते हैं, वो और भी बेटर है। और वो नोट्स आप बार बार रिवाइज़ करिए, उसके बियॉन्ड जितना कोई अगर लूसेंट से स्कोर करेगा, आपसे बोल वही फिर से वही बोलूँगा, अगर कोई एक्स मार्क्स स्कोर कर रहा है और यहाँ पे जितने भी लेक्चर्स क्या यहाँ पे मैं करवा रहा हूँ फ्रॉम वन टू जितने भी होंगे, ठीक है, और मैंने आपको बताया था चीज़ें अब रिपीट होना और वो एफर्ट डालना पड़ेगा। सर आपकी एक क्लास एक घंटे क्लास करने में दो घंटे लग जाते हैं, अब लगते हैं तो क्या करें, एफर्ट तो डालना ही पड़ेगा ना। जीके बहुत वास्ट है क्योंकि सारे सब्जेक्ट एक साथ आप वही रख दो, ठीक है, मैथ्स, रीजनिंग, इंग्लिश और जीके अपना एक उसका अलग वेटेज है क्योंकि उसमें इतने सारे सब्जेक्ट्स हैं और इतने कहाँ से आ जाए क्वेश्चन कुछ नहीं पता, लेकिन पता है, वही मैंने बोला कोर पेरिफेरी का कॉन्सेप्ट, कोर से क्वेश्चंस आते ही आते हैं। पेरीफेरी वो है कि भाई जो रैंडम से क्वेश्चन आ जाते हैं, रैंडम को क्वेश्चन करने के लिए दो है और फिर भी कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे जो आपसे नहीं बनेंगे, ये रियलिटी है, ठीक है। तो वही बोल रहा हूँ कि अगर लूसेंट से अगर कोई, and in no way I am demeaning the Lucent, बहुत बढ़िया किताब है, ठीक है, बहुत बढ़िया किताब अगर आपने कर रखी है आप इसको रिवाइज़ कर सकते हैं। लेकिन आपको ये बोल रहा हूँ कि आप बर्डन मत लीजिए लूसेंट का, आपका बर्डन मैं वो मैं ले रहा हूँ, ठीक है। अगर कोई भी क्वेश्चन आता है, आपको पता है हम लोग इसकी धोती खोल देते हैं पूरी, ठीक है, तो वो धोती खोलेंगे इस तरह से कि और वहीं तक खोलनी है जहाँ तक एसएससी पूछेगा। आपको पता है कि मैं, क्योंकि एसएससी में आपकी रेंज चाहिए होती है ना कि डेप्थ, ठीक है। अगेन ये ध्यान रखिएगा बात को, रेंज बढ़ाना है आपको, डोमेन बढ़ाना है, डेप्थ नहीं बढ़ाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, वो यूपीएससी में नीडेड होता है थोड़ा। रेंज आपको यहाँ पे बढ़ाना है कि कितने number of more number of more number of questions आप कर कर पा रहे हैं। और ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, खासकर बिगनर्स के लिए तो बिल्कुल ही मैं एडवाइस करूंगा कि ल्यूसेंट जब जब तक आप समझेंगे उससे बेटर है। यहाँ पे मैं आपको चीज़ें समझा के बता रहा हूँ, ठीक है, और यहाँ पे मैं आपको नेमोनिक्स भी देता रहता हूँ बीच बीच में, और ये आप भी जानते हैं, ठीक है। और एक चीज़ तो ये भी आप जानते हैं कि दस लेक्चर के बाद ही I think C D S का एग्ज़ाम हुआ था, और सी डी एस एग्ज़ाम में हम लोग डायरेक्ट जितने हम लोगों ने क्वेश्चन किए थे डायरेक्टली आई थिंक काफ़ी सारे दस पंद्रह क्वेश्चन ऐसे थे डायरेक्टली जो हम लोगों ने किए थे उन दस लेक्चर से, और डायरेक्टली सी डी एस एग्ज़ाम में पूछे गए थे। तो वो क्यों हुए, वो क्यों हुआ? क्योंकि जब हमने एक क्वेश्चन को इस लेवल तक कर लिया कि अगर कोई क्वेश्चन जैसे कैपिटल और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर से आ रहा है तो मैंने आपको इस तरह से समझाया है, मॉनेटरी पॉलिसी टूल का कोई क्वेश्चन आएगा तो मैंने इस तरह से समझाया, डाइजेशन का कोई क्वेश्चन आएगा इस तरह से समझाया, सेल का कोई क्वेश्चन आएगा इस तरह से समझाया है कि आप दूसरे को भी समझा दोगे। लेकिन जितना भी या फिर कोई भी क्वेश्चन आ जाएगा आप आराम से बना लोगे, ठीक है। और वो उस पर मुझे अब बहुत ज़्यादा एम्फेसिस करने की ज़रूरत है नहीं, बस मैं इतना सिर्फ आपको बताने आया हूँ कि firstly don't neglect any subject, ठीक है। मैं सिर्फ जीके की बात नहीं कर रहा हूँ, कोई भी सब्जेक्ट की, और क्योंकि जीके ज़्यादा नेग्लेक्टेड नेग्लेक्टेड रहता है और कंप्यूटर में आप जानते हैं कि मिनिमम क्वालिफाइंग नंबर एटलीस्ट उतना सिक्योर कर लो, ठीक है। मेरी तरह नहीं कि कुछ ज़्यादा ही लाइटली ले लिया और ढह गए वहाँ पर। खैर आपको वो मैटर करता है और मैटर करना भी चाहिए। बाकी जीके के लिए मैंने आपको बता दिया किस तरह से आगे चीज़ें रहने वाली हैं और चीज़ें ये कब से स्टार्ट होंगी, तो फ्रॉम मंडे ऑनवर्ड्स ये सारी चीज़ें रीस्टार्ट होंगी। तो अब कैसे होंगी, एक तो पीवाईक्यू सीरीज़ तो चली रही है, प्लस जो हॉट टॉपिक्स हैं वही उसी पे मैं कोर और पेरीफेरी पे आया था। जो हॉट टॉपिक्स मैंने आपको बताए थे, जैसे अभी मैंने जो चीज़ बोली आपको कि चोला, विजयनगर, ठीक है, प्लांट एंड एनिमल किंगडम, जहाँ पे जहाँ से बार बार क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, तो मैं पता आपको कुछ किस तरह से करवाऊंगा, वो इस तरह से मैं करवाऊंगा कि जैसे चोला है तो ऐसा नहीं कि चोला का पूरा चोल दिए उसको ना, उसमें सिर्फ जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं कि भाई जो क्वेश्चन आए हैं उस बेसिस पे कि पहला रूलर कौन था, कौन से टेम्पल्स बने, किसने बनवाया, और भाई कावेरी डेल्टा पे वो कौन था, विजयलया था जिसने कि वहाँ पे उरायूर को कैपिटल बनाया, फिर गंगई कोंडा चोलापुरम किसने स्टैब्लिश, बस वन लाइनर के फॉर्मेट में वो हमारे रहेंगे कि एक तरह से क्विकली जैसे हमने चोला को 10 मिनट में ख़त्म कर दिया, ऐसा नहीं चोला में लगे हुए हैं कि चोला ये था, चोला यहाँ से शुरू हुआ, चोला वहाँ पे ख़त्म हुआ, चोला ने ये ये किया, फिर ऐसा नहीं करना है, ठीक है, वो आपको पता है। और वो यूजुअली तब होता है जब एक एक सब्जेक्ट को एक टीचर कवर करता है। वो मुझे ऐसा लगता है पर्सनली कि जब एक टीचर एक सब्जेक्ट को कवर करता है तो वो फिर अपने सब्जेक्ट की पूरी स्पेशल स्पेशलिटी घुसेड़ता है उसमें। अगर कोई बायोलॉजी पढ़ाएगा फिर से फिर अगर पढ़ाएगा तो फिर उसमें पूरा बायोलॉजी में पूरा डेप्थ तक उतर जाता है जितना नीडेड नहीं है एसएससी में। और यही कारण है कि आप लेक्चर तो करते हो, पढ़ते तो हो, लेकिन उसका आउटपुट आपको मॉक में देखने को नहीं मिलता है। और देखने को मिलेगा भी तो कितना, एक नंबर एक क्वेश्चन। और क्यों दस लेक्चर करने के बाद, दस बारह लेक्चर करने के बाद आपको स्पाइक देखने को मिल रहा है आपको मॉक्स में, यही रीज़न है। और ये इसका एक और रीज़न है, and that is a scientific reason, कि आप चीज़ों को मिक्स फॉर्म में पढ़ रहे हो, आपको लगे कि इसमें क्या साइंटिफिक है, साइंटिफिक है, ठीक है, साइंटिफिक है, क्योंकि आप ऐस आपको पता है कि बायोलॉजी के बाद बायोलॉजी ही आएगा, वही आएगा, वही आएगा। जैसे सेल अगर मैं आपको एमसी कर रहा हूँ, आपको पता है सेल आंसर इसका सेल ही होगा या फिर सेल के अराउंड ही होगा, लेकिन मैं अभी आपको सेल पढ़ाऊँ ना, फिर यहाँ पे इकोनॉमिक्स का मैंने कोई कॉन्सेप्ट उठा लिया, ठीक है, फिर मैंने कोई ज्योग्राफी का उठा लिया, फिर पॉलिटी का उठा लिया, फिर कोई डांस से क्वेश्चन आ गया, फिर नंबर ऑफ प्लेयर्स, तो इस तरह से जब मिक्स चीज़ें चलती हैं तो आपके दिमाग में जोर पड़ता है, जिससे कि न्यूरॉन फॉर्मेशन होता है, जिससे आप ज़्यादा चीज़ों को याद करते हो, ज़्यादा चीज़ों को रिकॉल करते हो, तो ज़्यादा देर तक आपके दिमाग में चीज़ें रहती हैं। और मेरा भी कोशिश यही रहता है कि जब एक क्वेश्चन आए तो मैं सारी पीछे की चीज़ें आपको रिवाइज़ करवा दूँ, और मैं आपको मैं करवा भी रहा हूँ, ठीक है। और धीरे धीरे जैसे हमारे लेक्चर्स बढ़ेंगे तो चीज़ें हमारी जो हमने पढ़ रखी वो बढ़ेंगी और आपका लोड धीरे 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 कम होता जाएगा, लेकिन शुरुआत में तो लोड पड़ेगा ही। बाकी हम लोग will start from the Monday PYQ series daily और hot topics plus current affairs भी हम लोगों का स्टार्ट होगा, ठीक है, क्योंकि ये मैंने खुद से प्रण लिया है कि भाई अगली बार जो पीडीएफ में है वो हमारे बंदे टॉप रैंक्स में है, या फिर जीके की वजह से मैं सिलेक्शन आपका नहीं रुकने दूंगा, या फिर जीके की वजह से आपको फर्स्ट प्रेफरेंस ना मिले ऐसा होने नहीं दूंगा मैं, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, thank you.